अस्सलाम वालेकुम, welcome back. AutoCAD में आज हम 2D में एक गियर को ड्रॉ करना सीखेंगे। So let's start. हम AutoCAD में आ जाते हैं और यहाँ पर सबसे पहले हम यूनिट्स को सेट कर लेते हैं। UN enter मैं कर रहा हूँ और यहाँ से मैं सेलेक्ट करूँगा डेसिमल और प्रिसीजन 0 और उसके बाद मैं मिलीमीटर में काम करूँ क्योंकि हम जितने भी ये पार्ट्स बना रहे हैं हम ये मिलीमीटर में इन्हें बना रहे हैं। ओके पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ करेंगे, सी एंटर, क्लिक करके ड्रैग किया और मैं रेडियस दूंगा 50 का, एंटर। आफ्टर that हम इसे लेंगे एक ऑफसेट और ऑफसेट के लिए हम यहाँ प्रेस करेंगे ओ एंटर, शॉर्टकट की ऑफसेट की, और डिस्टेंस प्रोवाइड करूँगा मैं यहाँ पर 10 एंटर और यहाँ पर एक मैं ऑफसेट ले लिया है 10 का। उसके बाद यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करूँगा, एल एंटर, और बिल्कुल सेंटर पॉइंट से राइट साइड पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा। इसका ऑफसेट लूँगा ओ एंटर, 1 का मैं इसका जो डिस्टेंस है दोनों तरफ से ले लूँगा। थोड़ा सा जूम बढ़ा रहा हूँ और क्लिक करके ऊपर की जानिब और क्लिक करके नीचे की जानिब ड्रैग कर रहा हूँ। अगेन मैं यहाँ पर 2 का ऑफसेट ले रहा हूँ, ओ एंटर, 2 एंटर, और बॉटम से नीचे और टॉप से ऊपर की जानिब। उसके बाद अगेन मैं एल एंटर कर रहा हूँ और इस कॉर्नर से इस कॉर्नर पॉइंट तक मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। अगेन स्पेस बार से मैं इस कमांड को रिपीट कर रहा हूँ। इस लाइन से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक एक और लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। ट्रिम TR double enter, यहाँ से मैं ये एरिया ट्रिम कर देता हूँ, एक्स्ट्रा पार्ट मुझे नहीं चाहिए, और इसके अंदर के जितने भी पार्ट्स हैं इन्हें भी ट्रिम कर रहा हूँ। और ये जो आउटसाइड पर जो हमारे पास सर्कल शो हो रहा है इसे भी मैं यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ। उसके बाद ये अंदर का जो पार्ट है, ये लाइंस थी, ये हम डिलीट कर देते हैं और हमारे पास सिर्फ ये दो ऑब्जेक्ट्स बचे हैं, एक सर्कल और एक ये जो हमने इसका एक कॉर्नर यहाँ पर ड्रॉ किया है। हम इस कॉर्नर को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्शन के बाद यहाँ से मैं जाऊँगा मॉडिफाई में और यहाँ पर हमारे पास आ रहा है पॉलर अरे, इस पर क्लिक करूँगा। सर्कल के सेंटर पर जाकर क्लिक करूँगा तो वो आपसे पूछ रहा है कि टोटल आपको आइटम्स कितने चाहिए। तो आप आइटम्स यहाँ पर, मैं यहाँ पर 30 बता रहा हूँ, एंटर किया और ये देखिए आपके पास ये एक गियर का एक सिंपल सा हमने ड्रॉ कर लिया गियर को। उसके बाद अगेन सी एंटर, इसके सेंटर में जाके क्लिक किया और यहाँ पर मैं 10 का रेडियस प्रोवाइड कर रहा हूँ। ये जो सर्कल है इसे मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगा, मुझे ये नहीं चाहिए। और इन कॉर्नर्स को आपस में मिलाने के लिए मैं यहाँ से एक टूल है मॉडिफाई में, ब्लेंड कर्व का यूज़ करूँगा। फर्स्ट एंड सेकंड दोनों पर क्लिक करने के बाद आप इसे सिलेक्ट कर लें राइट क्लिक करें, यहाँ से जाएं स्प्लाइन, और स्प्लाइन से जाने के बाद नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन आएगा कन्वर्ट टू पॉलीलाइन। इसे पॉलीलाइन में कन्वर्ट करके इंटर प्रेस कर दें। उसके बाद इसे सिलेक्ट करें और जूम कम कर लें। अगेन पॉलर आरे में जाएं और सेंटर पॉइंट पर क्लिक करने के बाद आप इसे भी यहाँ से 30 आइटम्स बता दें। इंटर करेंगे तो देखें आपके पास यहाँ पर ये जो गियर है ये ड्रॉ हो चुका है कंप्लीट। अब हम हैचिंग करेंगे इसे, H enter, और यहाँ से सॉलिड और इसके इनसाइड आकर क्लिक कर देंगे तो ये आपका गियर जो है वो कंप्लीट रेडी हो चुका है। सो वेरी सिंपल। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपका क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।